तो दोस्तों Galaxy A तेरह और Galaxy A चौदह के इस speed Test में AnTuTu benchmark scores के अलावा उन वीडियोस को भी कंपेयर करेंगे जो इस टेस्ट में रिकॉर्ड की गई हैं, जैसे कि स्क्रोलिंग किस पर ज़्यादा स्मूथ तरीके से होती है, इसके अलावा थ्री डी वीडियो किस पर ज़्यादा स्मूथ प्ले होता है, जिससे ये पता लगाया जा सके कि गेमिंग परफॉर्मेंस आपको किस डिवाइस पर ज़्यादा बेहतर देखने को मिलती है। इसके अलावा कुछ एप्लीकेशंस मैंने मैनुअली भी लॉन्च करके देखे हैं दोनों ही डिवाइसेस पर, Reboot test वगैरह यहाँ सारा कुछ किया है। तो इन सारी चीज़ों को आपस में कंपेयर करेंगे और ये फिर देखेंगे कि इन दोनों डिवाइसेस का हार्डवेयर कितना पावरफुल है दूसरे के कंपैरिजन में। अगर specifications की बात करें तो a thirteen में आपको मिलता है Exynos का eight fifty processor, A fourteen में आपको मिलता है Exynos का one double three zero processor. तो चलिए टेस्ट करते हैं शुरू। तो दोस्तों टेस्ट हो चुका है फिनिश, स्कोर से आपकी आंखों के सामने। अब यहाँ दोनों ही डिवाइसेस का कोई भी कंपैरिजन नहीं बनता। A fourteen five G का Exynos one double three zero पूरी तरह से a thirteen के Exynos eight fifty को बीट करता है। टोटल की बात करें तो a fourteen का टोटल है four one three eight four five, A thirteen का है one three four six nine five. अब सबसे पहले बात करें कॉमन स्कोर्स की, यानी कि सी पी यू स्कोर्स की, तो a thirteen का स्कोर है पैंतीस तीस एक, वहीं a fourteen का स्कोर है एक सौ पैंतीस सात सौ बयालीस, यानी कि यहाँ ज़मीन आसमान का फ़र्क देखने को मिलेगा। जैसे कि ये है एक वीडियो, अगर परफॉर्मेंस की बात करें तो यहाँ पर अगर स्क्रोलिंग को कंपेयर करें, यू आई वाले पार्ट में ये वीडियो रिकॉर्ड किया गया है और परफॉर्मेंस को यहाँ पर कंपेयर करें, अगर स्क्रोलिंग को देखें तो A fourteen five G पर बहुत ज़्यादा स्मूथ तरीके से यहाँ स्क्रोलिंग होती है और a thirteen उसके सामने बहुत ज़्यादा लैगी है, बहुत ज़्यादा फ्रेम ड्रॉप देखने को मिलता है, यानी कि ज़मीन आसमान का फ़र्क यहाँ देखने को मिलेगा दोनों ही डिवाइसेस में। इसके अलावा ये एक और वीडियो है जहां पर मैंने दोनों ही डिवाइसेस पर मैनुअली कुछ एप्लीकेशंस लॉन्च करके देखे हैं। यहां पर मैंने नेटिव एप्लीकेशंस भी लॉन्च किए हैं, इसके अलावा थर्ड पार्टी एप्लीकेशंस भी लॉन्च किए हैं और दोनों तरीके के application A fourteen five G पर बहुत ज़्यादा तेज़ी से लोड होते हैं as compare to A thirteen. इसके अलावा दोनों ही डिवाइसेस पर मैंने Reboot test भी किया है और यहाँ भी A fourteen five G पूरी तरह से a thirteen को बीट करता है। A fourteen five G बहुत ज़्यादा जल्दी रीस्टार्ट हो जाता है a thirteen के कंपैरिजन में। ओवरऑल कॉमन यूज़ में A fourteen five G पूरी तरह से a thirteen को बीट करता है। अब बात करते हैं जी पी यू स्कोर्स की, यानी कि गेमिंग परफॉर्मेंस की। गेमिंग परफॉर्मेंस की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर a thirteen का स्कोर है two five one double zero, A fourteen का स्कोर है eight four three nine three, यानी कि यहाँ भी बहुत बड़ा डिफरेंस है, डबल से भी ज़्यादा का यहाँ डिफरेंस देखने को मिलेगा। परफॉर्मेंस की बात करें तो दोनों ही डिवाइसेस पर मैंने antutu benchmark का application, AnTuTu benchmark three D का लाइट वर्जन और प्रॉपर वर्जन, दोनों ही डिवाइस पर तीनों एप्लीकेशन इंस्टॉल थे। अब A fourteen five G पर तो प्रॉपर वर्जन सपोर्ट करता है AnTuTu benchmark three D का, लेकिन a thirteen पर लाइट वर्जन यहाँ सपोर्ट करता है। तो गेमिंग की परफॉर्मेंस की बात करें तो सबसे बड़ा डिफरेंस तो यही देखने को मिलता है। A fourteen पर जहां मीडियम ग्राफिक्स तक के गेम्स बिना किसी इश्यू, बिना किसी लैग के प्ले कर सकते हो, वहीं A thirteen पर आप मीडियम ग्राफिक्स तक की गेम्स भी प्ले नहीं कर सकते। जी पी यू की बात करें तो A thirteen में आपको मिलता है Mali G fifty two G P U, वहीं A fourteen five G में आपको मिलता है Mali G sixty eight G P U. यानी कि आपको अगर गेमिंग के लिए कोई डिवाइस चाहिए तो उस कंडीशन में A fourteen five G पूरी तरह से A thirteen को बीट करता है। मल्टीटास्किंग परफॉर्मेंस की बात करें तो A thirteen का स्कोर है three double seven three zero, A fourteen का है seven eight six nine two. यानी कि रैम की रीड स्पीड, राइट स्पीड, इसके अलावा रैम मैनेजमेंट यानी कि मल्टीटास्किंग, तीनों में ही A fourteen A thirteen से बेहतर है। ओवरऑल अगर परफॉर्मेंस की बात करें तो एक्सिनोस का one double three zero processor Samsung Galaxy A thirteen के एक्सिनोस एट फिफ्टी से बहुत ज़्यादा बेहतर है, फिर चाहे बात हो कॉमन यूज की या फिर हो गेमिंग की या फिर हो मल्टीटास्किंग की, हर कंडीशन में A fourteen A thirteen को पूरी तरह से बीट करता है। तो दोस्तों मुझे मेरे इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको पसंद आया होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब। मेरा नाम है Dharmesh, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, आपका दिन शुभ हो।